नमस्कार दोस्तों वी आर्केटिव चैनल में फिर से आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे डूब्लिकेट अप्लाई इमेज और कैल्कुलेशन इस पर कैसे काम होता है और इसमें हम सीखेंगे कैसे इसमें यूज मिलाए जाता है तो उससे पहले बता दे आपने अगर यह सार ठीक हर तो सब से पहले हम क्या करेंगे डूब्लिकिरट इमेज। हम यहाँ पर नाम से भी देजटे हैं अब नू के नाम पर यहां पर हमने नू कर दिया अब यहां से कर देता है हम सेव अब जैसे हमने सेव कर दिया हमारा जो नू यहां से एक डूब्लिकेट लेयर के नाम से यहां पर सेव हो चुका है ति नू का यह काम है एंड डूब्लिकेट इमेज उसके बाद आता है हमारे पास अप्लाई इमेज यहां इंटरेस्टिंग है यह तो इसमें हम अप्लाई इमेज के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे एक इमेज ले लेंगे और और image को सबसे पहले हम क्या करेंगे ? अब माल लीजिए हम इस image को यहांसे ले लेते हैं और इसिंपी छोड़ देते हैं और हम छोटा करते हैं यहां से क्रफट्राइस layer selection tool पर जाएंगे सिलेक्शन तूल पर हम क्रड़ेंगे बतbbe यहां से हम में से चुझा है क्या करती है क्या थी यह हो गया है फ्लाइ इमेज करेंगे तो अ कय से करते हम घह करेंगे अप इस layer को set कर ले, आपको इतने पर रखना है, ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, जाना image पर apply image, जैसे आप apply image करेंगे, तो यहाँ पर आपका option यहाँ पर आ जाएगा, अब माल लिजे, यहाँ पर आपका जो layer है, आपका यह 56 के नाम से save है, यहाँ पर layer के नाम से है, यहा layer, आप यहाँ पर आपकर देखेंगे merge layer, आपको यहाँ पर करेंगे, इन दोनों को merge कर देगा, यह जो layer है, इसके साथ यह merge हो जाएगे, background, आपको जो background है, background के साथ यह, background के साथ apply कर देगा, यह है, कि जो background image है, इसके साथ match कर देगा, जो आपका उपर वाला image है, ठीक है, उसके बाद आप ना Turndim प्लैंड नल यहां प्लैंडर में पर ऊपषा करते हमें बलेंड करने ना तो इस स्माइज में उसके पर लोगा कि उस हिसाफ से आप ब्लेंडिंग कर सकते हैं अपने हिसाफ से कौन से अच्छा लग रहा है किस हिसाफ से आप रख सकते हैं यह बहुत ही अच्छा लग रहा है इस तरफ से आप रख सकते हैं आप किसी भी इमेज के साफ इमेज ब्लेंडिंग कर सकते हैं आप यहां से यूज मे करेंगे इस तरह होगा तो आप स्वाप्ट लाइट कर देता हूं तो इस हिसाब से आपको देखें के इमिज ऐसे आजाएगा मैं कर देता हूं इसको क्लिक करेंगे आप जो हमारे जो दूसरा लेयर था हो जो इमेज हमने कट आउट किया हुआ वह पूरा मेंज के साथ अपला इसका यूज में लाते हम इसमें चैक करेंगे सबसे पहले क likely बता दूसरा को सिस्क्राइब जो चैनल से हैं मारे यहां पर हाएं अरजीवा इसमें पर Serum कि चैनल मरे अयमिक क्र आप हम इस चैनल सबसाइब गरना करना हम कभी़ी चैनल के यूज करना करने के यूज ऑन बैल अब इस image पे जैसे हमारा यह blue है इस image पर color correction करेंगे माल लीजे आप यहां से आप image पे गए और adjustment and curve आप इस निहीं करते हुआ कर दिया ठीक है आप इस थोड़ा सा लाइट कर दिया आप का जो चैनल है जो blue है वह अपका थोड़ा सा light हो गया है आप first image पर जाएंगे आप मालने नहीं जेस पर image में जाएंगे select करेंगे all image और इसको चक कर देंगे आप देखेंगे थोड़ा सा जो लाइट है और इस पर देखें कि जो ब्लू है वो थोड़ा सा लाइट हो गया तो एक एक चैनल को आप मालेज इस पर करना है आपको तो आप एड़िस्ट में जाके आप यहां से ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हैं आप अपने हिसाब से कल आप करने के लिए किक करेंगे हम इमेज पर एंड़ कलेशन करेंगे हैं बैकर के दरब आंगे रएंगे आपका ग्रेशिए मैं ऐसी कुछ आ जाएगा रेडॉन आपके पास इसमें गरीन है तो यह में आप अपनी हिसाब से आपyr का कर सकते ऑर इसका यूज हम ज्यादतर color correction करने के लिए यूज करते है अगर आपको cut out करना है तो इससे भी आप cut out कर सकते है ठीक है आपको क्या करना है यहां से यह background आपको select करना है और green और red आपको जो भी color आपको नहीं चाहिए उसको अगर आपको select करते है या आपको cut out करते है तो यहां से normal रखके आप यहां से red green and blue का वो कर सकते है ठीक है तो यहां से आप check कर ले और यहां से भी यह चैनल्स है आप इस चैनल्स पर apply करके आप check कर सकते है ठीक है और I think आपको यह समझ में आ चुका होगा फिर भी आपको समझ में नहीं आया तो आप comment जरूर करें कि आपको क्या समझ में नहीं आया ठीक है और इसमें apply image में आप एक करके check कर सकते है ठीक है और main challenge पर हम इसमें चैनल्स के काम करते है ठीक red green and blue इसमें अगर color correction आपको light blue आपको क्या करना है इसमें dark करना है red में तो आप कर सकते है ठीक है इसके बाद हमारे पास option option आता है है यहां पर यहां पर देखिंगे ट्रैप कर नहीं पर जो आपशन होता है यह ज्यादा तर्यूज में लाते नहीं प्रेंट के लिए जो होता है तो I think हमारा यहां पर जो option है यह image option हमारे यहां पर खतम होगे अब next पे हम काम करेंगे layer पे और layer पे हमारे पास बहु फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंड वक्स में कमें जिरूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले लाइक शेर साथ में कर दीजिए थैंक यू एंड टेक केर